पिछली वीडियो में मैंसुरेशन आपकी आठ नमबर की, अलजबरा आपके अठारा नमबर की, कौडिनेट आपके पांच नमबर की जो करा चुके हैं, कम्पलीट कोशन, इंप्रोडेंट कोशन करा चुके हैं, कम्पलीट फार्मूले करा चुके हैं, आप वीडियो बार बा देखते रहें कोशन जो आपका आपके सामने है यह कोशन आपका तिरकोड में ती से लिया गया है आपका चैप्टर उंचाई और दूरी है इसी के आधार पर हम आपको कोशन पर आ रहा है इसमें सबसे में कोशन समझना होता है हम आपको कोशन समझा रहे हैं कोशन आपका है 50 पचास मीटर उची एक मीनार के सिकर से पिठ्थिवी पर एक बिंदू का अबनमन कौन। पर नीचे के लिए आपको क्या कहलाएगा अबनमन कौन। तो इसमें आपको क्या दे रखा है कि एक बिंदू का अबनमन कौन। तो तीस डिगरी है मीनार की मीनार की यह वाला जो फाद है नीचे वाला हिस्सा इससे यहां तक की दूरी कह रहा है कि ग्याद करो। यहां से लेके यहां तक की दूरी यहवाला कोण आपको दे रखा है 30 यह आप नहीं लिखेंगे तब भी चल जायगा लेकिन यह दूसरे का बोजट होते हैं जो हम आपको geometry में कराएंगे उसमें ये वाला कोण और ये वाला कोण आपस में बराबर होते हैं तो अगर आपका ये 30 है तो ये भी 30 हो जाएगा फैल question में आपके ये वाला कोण अब नमन कोण ये होता ये दे रखा है देखिए जड़ा आप question में question हम आपको complete करा चुके हैं अब आप जड़ा देखिए answer मतलब complete समझा चुके हैं ये समझना है आपर हम आपको question समझा चुके हैं आगे आप देखिए तिरुभुज ABC में तिरुभुज ABC में आगे आप देखिए 10 ठीटा क्यों लिया है क्योंकि हमारे पास ये दे रखी है और ये दे रखा है मतलब लंब दे रखा है और आधार दे रखा है तो ये हमारा 10 में होता है तो L बटे A तो 10 ठीटा भी दे रखा है तो 10 10 आपको 30 हो जागा बराबर 50 बटे L क्या है 50 है और A आपका क्या है यह आपका क्या है यह आपका X है तो 10 तीस का मान क्या होता है बन बटे रूट 3 यह आपको जागा 50 बटे X जब आप तिर्ची करोगे तो आपको के मिल जागा X वराबर 50 रूट 3 जड़ा ध्यान दे सबसे महिन चीज इसमें कोशन समझना होता है उसी के आधार पर आप डियागराम कम्पलीट करेंगे उसी के बाद आप solution या आपका answer निकाल पाएंगे हम आपको दुबारा बता रहा है इन कोशनों में सबसे महिन कोशन का समझना होता है उसके बाद जो आपका डियागराम बनता है वो पोशन से ही बनता है डियागराम के बाद जो भी आपका solution है या आपका answer है वो आपका चित्र से कम्पलीट होता है आप बार बार बीडियो देखते रहें समझते रहें समझ में आपके आजाएगी अगर आपको बीडियो सही बार सटीक लगती है तो सब स्क्राइब करना ना भूले